हेलो इंजीनियर्स, मैं इंजीनियर प्रिंस सिंह, आपका दोस्त, आपका होस्ट, आपका स्वागत करता हूं आपके अपने favourite YouTube channel Civil Pitamah the civil engineering training institute की दुनिया में। इंजीनियर्स आज आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट टेस्ट लेके आए हैं, cement fineness test. तो इंजीनियर्स इसमें हम बात करेंगे कि इस टेस्ट को परफॉर्म करने के लिए हम कौन सा कोड बुक यूज करते हैं, ऑपरेटर्स क्या क्या रिक्वायर्ड होते हैं और इसका प्रोसीजर क्या होता है। तो चलिए इंजीनियर्स बिना देर किए शुरू करते हैं इस वीडियो को। और मैं चाहूंगा कि अभी तक जिन्होंने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, please like share and subscribe our YouTube channel. अब बात करते हैं engineers fineness test of cement test को परफॉर्म करने के लिए हम एक कोड बुक कौन सा यूज करते हैं। As for IS code book 4031 part 1 1996, इस कोड बुक को हम यूज करते हैं इस टेस्ट को परफॉर्म करने के लिए। इस टेस्ट का एम क्या होता है, to determine the numbers of cement particles larger than 19 micron. इस टेस्ट का जो पर्पज होता है टू डिटरमाइन द जो सीमेंट हमारे पार्टिकल कितने परसेंट हैं जो 19 micron से बड़े हैं। और fineness test of cement the following operators is used. इस टेस्ट को परफॉर्म करने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए 100 gram of cement test sample. Second जो चाहिए हमें weighing balance which can weight. ये देखिए इस इमेज में आप प्रॉपर तरीके से देख सकते हैं वेइंग बैलेंस को। अब थर्ड जो हमारा रिक्वायर्ड है operator standard sieve of size 19 micron. इस इमेज में हमारे सीव को देख सकते हैं 19 micron का है। अब फोर्थ ऑपरेटर जो हमें रिक्वायर्ड होगा सिव पैन विथ लीड, यानी कि देखिए ये हमारे सिव का ये लीड है, ढक्कन बोलते हैं हिंदी में, और ये जो बॉटम साइड में लगा है ये सिव का पैन है। अब बात करेंगे फिफ्थ पॉइंट की, सिव शेकिंग मशीन ऑप्शनल, यानी कि हम सिव शेकिंग मशीन को यूज भी कर सकते हैं और नहीं भी यूज कर सकते हैं। अगर नहीं यूज कर रहे हैं सिव शेकिंग मशीन तो हम हैंड से इसे सेक कर लेंगे। अब बात करेंगे इसके प्रोसीजर को। फाइनेस्ट टेस्ट ऑफ सीमेंट को परफॉर्म करने का प्रोसीजर क्या होता है, तो सबसे पहला प्रोसीजर जो हमारा होगा, take a sample of cement and rub the cement with your hands, the test sample should be free from lumps. हम 100 ग्राम ऑफ सीमेंट सैंपल लेंगे और उसे रब करेंगे अपने हैंड से इस तरीके से कि उसमें जो लम्स हो, यानी कि लोकल लैंग्वेज में मैं बात करूं तो जो ढुक्के बनते हैं ना सीमेंट के, वो ना होने चाहिए, लम्स नहीं होने चाहिए। उसे हम रब करेंगे अपने चुटकियों से या प्रॉपर तरीके से, वो फाइनेस्ट होने चाहिए सीमेंट। अब जो हमारा सेकेंड पॉइंट होगा, now take 100 gram of cement and note it as W one. अब हम वेइंग बैलेंस पे इस मशीन पे 100 ग्राम सीमेंट का सैंपल लेंगे और उसे वेट करेंगे, उसको हम नोट it down करेंगे W one is equal to hundred gram. अब हम बात करेंगे थर्ड पॉइंट की, pour 100 gram of cement in 19 micron sieve and close it with the lid. ये जो हमारा 19 micron का सीव है, इसमें हम 100 ग्राम जो हमारा सीमेंट सैंपल इसमें पोर करेंगे, इसमें डालेंगे और इसको कवर करेंगे लीड से। इस इमेज में आप इस लीड को देख रहे हैं, इससे हम इसको सीव को क्लोज करेंगे, बंद करेंगे। अब हम बात करेंगे फोर्थ पॉइंट की, Now place the sieve in sieve shaking machine for 2 minutes. You can also shake the sieve with your hands by aggregating the sieve in planetary and linear movement for 15 minutes. अगर आपके पास सिव शेकिंग मशीन है, ये मशीन आपके लैब में या आपकी साइट पे अवेलेबल है, तो इसमें आपको रखना है टू मिनट्स के लिए। अगर नहीं अवेलेबल है तो अपने हैंड से हम 15 मिनट्स के लिए इसको ऐसे ऐसे सेक करेंगे। ये तो हमारा फोर्थ पॉइंट कहता है। अब हम बात करेंगे फिफ्थ पॉइंट जो हम करेंगे, nextly weight the residue retain on the 19 micron sieve has W two. अब जो इसके ऊपर हमारा बच जाएगा, जब हम इसको सेक करेंगे तो जो हमारे 19 micron के ऊपर जो सैंपल रिटेन्ड होगा उसका हम वेट करेंगे वेइंग मशीन पे हैज अ डब्ल्यू टू। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, then calculate the percentage of weight of cement retain on sieve. अब हम परसेंटेज निकालेंगे कि जो हमारा परसेंटेज ऑफ सीमेंट कितना रिटेन्ड हुआ हमारे 19 micron के सीव के ऊपर। ये हमारा सिक्स पॉइंट कहता है। अब हम बात करेंगे सेवन पॉइंट की, repeat the above experiment with three different samples of cement and average the value of accurate result. इसको हम तीन बार परफॉर्म करेंगे डिफरेंट डिफरेंट सैंपल लेके, यानी कि 100-100 ग्राम एक ही बोरी के सीमेंट का तीन सैंपल हम लेंगे 100-100 ग्राम का, और इसको तीन बार रिपीट करेंगे और उसका एवरेज हम लेंगे इंजीनियर्स। तो अब बात करेंगे आपसे हम इंजीनियर्स कि the fineness of cement formula क्या होता है इसका, percent of cement retained on sieve is equal to W two, यानी कि जो हमारा 19 micron के ऊपर बचा रेसिड्यू हमारा वो डब्ल्यू टू हो गया, और जो हमने स्टार्टिंग में सैंपल लिया था 100 ग्राम का वो हमारा डब्ल्यू वन हो गया इंटू हंड्रेड। अब इस तरीके से हम कैलकुलेट करके निकालेंगे the fineness of cement को। अब बात करेंगे आपसे engineers, a good cement should retain 10% weight of cement when it is sieved with the 19 sieve micron. अगर हमारा सीमेंट जो अच्छी क्वालिटी होगा तो 10% जो है कि रिटेन्ड होगा 19 सीव के micron पे। होप इंजीनियर्स fineness टेस्ट के बारे में आपको आज प्रॉपर तरीके से सारा कॉन्सेप्ट क्लियर हो चुका होगा और आप इजीली अपनी साइट पे इस टेस्ट को परफॉर्म कर सकते हैं या अपनी लेबोरेटरी में परफॉर्म कर सकते हैं। अगर इंजीनियर्स ये आपको वीडियो अच्छी लगी तो please like share and subscribe और चैनल। आपसे मिलते हैं ऐसी मजेदार वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।